Hello what's up everyone, you are watching Kunal Bbx as always. और आज हम लोग बात करने वाले हैं फिलर्स की। भाई ये फिलर क्या चीज़ है, सीधा एक एग्जांपल लेके समझते हैं। एक बीट है, ठीक है, और एक बीट है, कौन सी बीट ऐसी है जिसको सुन के ऐसा लग रहा है कि बीट बॉक्सर का लेवल अच्छा है, पहली या दूसरी? दूसरी बीट। दूसरी जो बीट है उसको करने में भी मज़ा आ रहा है और उसके अलावा वो काफ़ी ज़्यादा बेटर साउंड कर रही है। तो फिलर क्या होता है? फिलर को हम यूज़ करते हैं अपनी बीट को बहुत ज़्यादा बेटर बनाने के लिए। जो बीट खाली खाली साउंड कर रही है उसको हमें भरने के लिए फिलर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। अब फिलर्स जो है वो दो तरीके के हैं, एक होते हैं इनलाइन फिलर्स और दूसरे होते हैं आउटलाइन फिलर्स। ये नाम मैंने ऐसे ही बोल दिया क्योंकि अच्छा लग रहा था, मैं कंप्यूटर साइंस है, नाम में मत जाओ, समझ जाओ, वही बहुत है, ठीक है। तो इनलाइन से मेरा मतलब है कि जो बीट है उसके अंदर जब तुम फिलर्स यूज़ करोगे, ठीक है, उस बीट को बेटर बनाने के लिए, तो वो होगा इनलाइन फिलर्स। और अगर तुम बीट के बाद यूज़ कर रहे हो या फिर बीट से तुम कह सकते हो जब बीट खत्म हो रही है उसके बाद यूज़ कर रहे हो दूसरी बीट को उसके साथ जोड़ने के लिए, तो वो हो गए आउटलाइन फिलर्स। पहले हम बात करेंगे कुछ आउटलाइन फिलर्स की। हम वही बीट लेंगे जो हमने स्टार्टिंग में करी थी। उस बीट में मैंने ये करा और अगर मुझे यही बीट दोबारा करनी है, लाइक मुझे दोनों बीट के बीच में एक स्पेस खाली लगा और ऐसा लगा यार मैंने ब्रेक लिया, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं उस बीट के बाद एक छोटी साउंड और ऐड कर सकता हूँ जिसको हम फिलर बोलेंगे, और उसके बाद वो बीट दोबारा कर सकता हूँ। लाइक फॉर एग्जांपल, अब ये पूरे के पूरी चार बार जब मैंने बीट करी वो एक ही बीट की तरह साउंड करी क्योंकि मैंने बीच में फिलर यूज़ किया था। ऐसे ही हम बाकी बीट्स के अंदर भी फिलर्स यूज़ करते हैं। जैसे अगर नॉर्मल बी टी के टी वाली बीट ले हम, ठीक है, अगर हमें इसको जोड़ना हो तो हम यूज़ कर सकते हैं बी डी बी भी, लाइक इससे क्या हुआ, ये पूरे के बीच में हमने जब बी डी बी लगा दिया तो वो पूरी एक अच्छी सी बीट साउंड करने लगी जो पहले से बड़ी लेंथ में थी, लेकिन हम कर वही बीट दो बार रहे थे एक तरीके से, लाइक, ठीक है। जो हमने अभी दो साउंड्स की बात करी और बी डी बी, ठीक है, हम इसको बीट के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, like within the beat, beat को बेटर बनाने के लिए, लाइक, ठीक है। इनलाइन फिलर्स यूज़ करने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है जब तुम्हारा लेवल धीरे धीरे बेटर होता है, जब तुम नॉर्मल बीट को थोड़ा फास्ट करने लग जाते हो या फिर नॉर्मल बीट में और चीज़ें घुसाने लग जाते हो, तो इस स्टेज पे पहुंचने के लिए थोड़ा टाइम लग सकता है। लेकिन आउटलाइन फिलर्स तुम स्टार्टिंग के स्टेजेस से यूज़ कर सकते हो, लाइक जो हमने बात करी बी डी बी, ये तुम स्टार्टिंग से यूज़ कर सकते हो, ठीक। प्लीज़ नोट, इनलाइन फिलर्स हो या फिर आउटलाइन फिलर्स हो, साउंड तुम कोई भी यूज़ कर सकते हो। जैसे मान लो टंग रोल भी मैं यूज़ कर सकता हूँ यार आउटलाइन फिलर्स की तरह, लाइक, इस इस केस में मैंने की जगह यूज़ किया। तो ये बात हो गई आउटलाइन फिलर्स की। अब बात करते हैं हम इनलाइन फिलर्स की। इनलाइन फिलर्स करने के लिए भी तुम यही सारी साउंड्स यूज़ कर सकते हो। मोस्टली जो साउंड्स मैं यूज़ करता हूँ इनलाइन फिलर्स के लिए वो है टीके के पैक है। इसको तुम टेक्निकलिटी के साथ भी जोड़ के देख सकते हो। नॉर्मल बीट अगर मैं करूँ टीके के, के साथ करता हूँ तो ठीक है, तो ये अच्छी लगती है, काफ़ी बेटर लगती है सुनने में और अपनी टेक्निकलिटी भी इंप्रूव होती है। ये हो गई इनलाइन फिलर्स। अगर मैं इसी में टंग रोल यूज़ करूँ तो इस केस में मैंने फिलर के तौर पे क्लिक रोल यूज़ किया है। तो भाई यही एक कॉन्सेप्ट होता है इनलाइन और आउटलाइन फिलर्स का। ये वीडियो में मैं तुम्हें बस एक कॉन्सेप्ट बताना चाहता था ताकि तुम अपनी बीट बॉक्सिंग को और बेटर समझ पाओ। अगर तुम ये फिलर वाली टेक्निक यूज़ कर रहे हो अपनी बीट बॉक्सिंग में, बहुत अच्छी बात है। अगर तुम यूज़ नहीं कर रहे हो तो यूज़ करने लग जाओ। ये सारी साउंड्स के separate separate videos already channel पे है, इसलिए मैं सबकी डीप में नहीं जाने वाला कि टीके केस कहाँ कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं या फिर टंग रोल हम कैसे या बी टी बी हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। बस मैं तुम्हें बताना चाहता था कि फिलर नाम की चीज़ होती है और उसको यूज़ कर लेना तो बेटर बीट बॉक्सर बन जाओगे, ठीक है। आई होप तुम्हें इस वीडियो से कुछ फ़ायदा हुआ होगा। अगर हुआ है तो लाइक ठोक दो भाई, सब्सक्राइब कर दो चैनल, और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी। प्लस 4000 सब्सक्राइबर पे नया चैलेंज आने वाला है, तो भाई फटाफट करवाओ 4000 सब्सक्राइबर, नया चैलेंज आएगा। तुम लोग वीडियो सेंड करोगे, मैं उस पर रिएक्ट करूँगा, मजे आएंगे in short. Thank you so much for watching, keep watching Kunal Bbx. Esh.